Hello dear students, most welcome आपके अपने परिवार VNR Classes में। मैं प्रहलाद फिर से हाजिर हूं लेके आपके लिए आज एक नया टॉपिक जिसका नाम है ग्लाइकोलिसिस। तो चलते हैं, देखते हैं ग्लाइकोलिसिस क्या कहता है और अपने पूरे प्रोसेस में ग्लाइकोलिसिस को कैसे हमको एक्सप्लेन करना चाहिए, सबके बारे में आज बातचीत होने वाली है। ये हमारे पूरे यूट्यूब का पहला ऐसा क्लास होने वाला है जिसमें हम डिटेल पूरे मैकेनिज्म्स को देखेंगे, ग्लाइकोलिसिस के टेन स्टेप को देखेंगे, रिजल्ट हम लोग वहां पे फाइंड करेंगे और बाकी जितने भी रिएक्शंस हैं हम उनके मॉलिक्यूलर रिएक्शंस को भी एक बार अरेंज करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं, आज की क्लास हम शुरुआत करते हैं अपने प्यारे स्टूडेंट यानी आप लोगों के साथ। तो आप लोगों को बताना चाहूंगा कि हम लोग आज क्या पढ़ने वाले हैं, हम लोग पढ़ने वाले हैं ग्लाइकोलिसिस। क्या पढ़ने वाले हैं? ग्लाइकोलिसिस मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे BIOCHEMISTRY का। ये एक ऐसा टॉपिक है जो सबसे ज्यादा, क्या सबसे ज्यादा नंबर के लिए और सबसे ज्यादा रिजल्ट के लिए, या कह सकते हो कि हमारे क्वेश्चंस के लिए, ये एक जनरली क्वेश्चंस हैं जो लगभग हर साल के पेपर में आपके लिए पूछा गया है। तो हम लोग हर एक पॉइंट्स को ध्यान देंगे और देखेंगे कि हमारे ग्लाइकोलिसिस को कैसे एक्सप्लेन किया जाए और कैसे हम इनको सही तरीके से देख पाएं। आपको बता दें कि आप यदि हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशंस को भी डाउनलोड नहीं किए हैं तो आप जाइए, विजिट कीजिए हमारे एंड्रॉयड ऐप को, आपको मिलेगा वहां पे लर्निंग मटेरियल आपको सीखने के लिए। डिस्क्रिप्शन आपके मतलब डिस्क्रिप्शन में आपका अपना लिंक है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे अपने टॉपिक के बारे में, यानी इंट्रोडक्शन के बारे में, कि आखिरकार ग्लाइकोलिसिस के इंट्रोडक्शन को कैसे डिटेल में देखा जाए, हम उनके बारे में बातचीत करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे इंट्रोडक्टिव पार्ट्स की, कि आखिरकार इंट्रोडक्शन में हमको क्या देखना है। तो इंट्रोडक्शन में हमको यहाँ पे देखना है, कह रहा है कि all living cells required energy to carry out various cellular activity, यानी हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे सेलुलर एक्टिविटी होते हैं, कोशिकीय सक्रियता होता है, उसके लिए हमारा जो सेल लगातार वर्क कर रहा होता है उसके लिए हमको क्या चाहिए होती है, हमको चाहिए होती है एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। किसकी रिक्वायरमेंट होती है? एनर्जी की। तो ध्यान देना, हमारे बॉडी में जितने भी सेल्स होते हैं डिफरेंट टाइप्स के, या कह सकते हो जितने भी लिविंग सेल्स होते हैं, उनको, उनके लाइफ को, उनके गतिविधियों को चलाने के लिए, जैविक गतिविधियों को चलाने के लिए हमको चाहिए एनर्जी। हमको नहीं, हमारे सेल्स को चाहिए एनर्जी। तो हमारे सेल्स को जब एनर्जी चाहिए तो ये एनर्जी आएगा कहां से? बोलता है दिस इज एनर्जी, क्या दिस इज एनर्जी, और यहाँ पे स्टोरेज हो रहा रहता है इन द केमिकल बॉन्ड. क्या करते हैं? Chemical bond of organic molecules, यानी जितने भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, ये जो ऊर्जा होती है ये स्टोरेज होती है हमारे हमारे केमिकल जो कंपाउंड्स होते हैं उनके अंदर, खासकर जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं उनके अंदर, खासकर किसमें बात कर रहा है, यहाँ पे बात कर रहा है कार्बोहाइड्रेट्स की, बात करेगा यहाँ पे फैट्स की, किसकी बात करेंगे, फैट्स की एंड प्रोटीन्स की। यानी कह सकते हो कि हमारे जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड हमारे प्रोटीन्स, इनके जो केमिकल बॉन्ड्स होते हैं जब वो ब्रेक करते हैं तो हमको एनर्जी मिलती है, जो एनर्जी हमारे सेल के लिए काम करती है उनके सेलुलर एक्टिविटी के अंतर्गत। अब हम लोग बात करेंगे जितने भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, क्या जितने भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको हम लोग कहां से प्राप्त करते हैं, हम उनको जब भोजन ग्रहण करते हैं तो वहां से लगातार हम लोग क्या करते हैं, वहां से उनको लेते रहते हैं। ध्यान देना, कह रहा है कि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, क्या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को हम लोग डीकंपोज करते हैं यानी ब्रेक एंड डाउन करते हैं हमारे डिफरेंट डिफरेंट एंजाइमिक रिएक्शन। क्या एंजाइमिक जो रिएक्शंस होते हैं उनको हम लोग जब कराते हैं सही तरीके से अपने सेल के अंदर तो ये जनरेट करते हैं, क्या जनरेट करते हैं, एनर्जी को जनरेट करते हैं, जिसके फॉर्म में एक फॉर्म होता है उनको हम बोलते हैं ए डी, यहाँ पे एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में प्राप्त होता है। तो एक लाइन यहां से बनेगा कि जितने भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं जब हम उनके तोड़ते हैं, किसके सहायता से तोड़ते हैं, एंजाइमिक रिएक्शंस की सहायता तोड़ते हैं, तो वो जनरेट करते हैं, एनर्जी फॉर्म को जनरेट करते हैं, किसके फॉर्म में, एटीपी के फॉर्म में। तो ध्यान देना, हमारे बॉडी में जितने भी एनर्जी जनरेट होते हैं उसका एक फॉर्म होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एटीपी का नाम देते हैं। तो लगातार ये बातें आपके माइंड में होनी चाहिए, कभी भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे। अभी आप प्यारे स्टूडेंट्स हैं, आगे चल के एमएससी करने के बाद आप टीचिंग करेंगे, वहां पे छोटे-छोटे बच्चे जो हमारे होंगे वो लगातार आपके लिए क्वेश्चन पूछते रहेंगे। तो चिंता कोई बात नहीं, हम हैं तो लगातार आपको मटेरियल देते रहेंगे ताकि आप अपने स्टडी में चार चांद लगा सके और बेस्ट ऑफ बेस्ट आगे कुछ कर सके। तो ध्यान देना, यहाँ पे हमारे बॉडी में कब जनरेट होता है, कब एनर्जी जनरेट होगा, जब कोई भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स टूटेगा, किसकी सहायता से, एंजाइमिक रिएक्शंस की सहायता टूटेगा, तो यहाँ पे एनर्जी जनरेट होगी, वो किसके फॉर्म में, वो फॉर्म होगा हमारे पास एटीपी का। क्या होगा, एटीपी का फॉर्म होगा, यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो होता है वहां पे उसके फॉर्म में वो जनरेट होगा। अब कहता है जो एनर्जी जनरेट होता है वो एक पैथवे के द्वारा होता है, एक पूरा स्ट्रक्चर्स होती है, एक लाइनअप होती है, उस लाइनअप के बेसिस पे एनर्जी जनरेट होता है। तो उसी लाइनअप को हम लोग पैथवे बोल देते हैं। अलग अलग पैथवे, अलग अलग ट्रैक हमारे बॉडी में बनती है, हमारे सेल के अंदर बनती है। देखते हैं क्या कहता है। कहता है यहाँ पे एक पैथवे जनरेट होगा इन सेल, यानी सेल के अंदर यूज करेंगे हम लोग किसके, यहाँ पे फंडामेंटल सेलुलर जो प्रोसेस होती है हमारे बॉडी की, जो फंडामेंटल यानी आधारीय संरचनाओं के प्रोसेस होते हैं, उस सेलुलर प्रोसेस पे, यानी कोशिकीय, क्या इनको क्या बोलेंगे हम लोग, इनको बोलते हैं आधारीय कोशिकीय क्रियाकलाप जो भी होगा उनके बेसिस पे हम उनको देखेंगे। तो ध्यान देना जितने भी पैथवे होते हैं वो कहाँ होते हैं, हमारे हमारे सेल के अंदर होंगे और सेल के फंडामेंटल सेलुलर प्रोसेस के अंतर्गत आते हैं। सेल हमारा करबे करेगा, जैसे अभी आप बड़े हो गए, बच्चे हो गए तो बर्थडे मनावे करेंगे, ठीक, बड़े हो गए और तो शादी होबे करेगी। तो ये सब क्या है, ये फंडामेंटल लाइफ के कुछ प्रोसेस हैं, ठीक। जनेऊ संस्कार होगा, बाल संस्कार होगा, ठीक, तो कई संस्कार होते रहते हैं हमारे हिंदू कल्चर्स में, तो वो कहीं ना कहीं एक प्रोसेस है, ठीक, एक प्रोसेस है हमारे लाइफ का। ठीक वैसे ही हमारे जो सेल है उनका एक फंडामेंटल प्रोसेस है, एक पैथवे तैयार करना, एक ट्रैक तैयार करना जहां पे हम ढेर सारे डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी लेवल्स को ब्रेक डाउन कर सके, ठीक। और ध्यान देना इनमें क्या होती है, इनमें हमारे फूड जो होते हैं उनको कंज्यूम किया जाता है। क्या किया जाता है, कंज्यूम किया जाता है। किसके फॉर्म में हमारे हो सकते हैं प्रोटीन हो, हो सकता है पॉलीसेकेराइड्स हो, कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में हो सकता है हमारा फैट हो। ये तीन ऐसे मटेरियल हैं जिनसे मैक्सिमम एनर्जी हमारी बॉडी रिसीव कर लेती है, ठीक। आगे बढ़े तो कहता है कि यहाँ पे first breaking down into smaller unit. सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जितने भी हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम्स होते हैं, क्या होते हैं, जितने भी हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम होते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम हमेशा बड़े मालिक्यूल्स को छोटे मालिक्यूल्स में पहले ही ब्रेक डाउन कर दिया रहता है। कहता है जैसे स्मॉलेस्ट यूनिट की बात कर रहा है, स्मॉलेस्ट यूनिट की बात कर रहा है, जो हमारे पास प्रोटीन हमारा होगा, क्या होगा, प्रोटीन होगा वो इनटू अमीनो एसिड में टूट जाएगा। क्या होगा, जो प्रोटीन होगी वो अमीनो एसिड में टूट जाएगी, और जो पॉलीसेकेराइड्स होगा वो शुगर यानी मोनोसेकेराइड में टूट जाएगा, और जो फैट होगा वो फैटी एसिड में टूट जाएगा या ग्लिसरॉल में टूट जाएगा उसके साथ साथ। और ये जो पूरे प्रोसेस है, ये प्रोसेस ये प्रोसेस हमारे बॉडी के आउटसाइड यानी हमारे बॉडी के आउटसाइड सेल के बाहर होता है, और उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम डाइजेशन बोलते हैं। ध्यान देना, यदि हमारे कभी भी किसी भी मालिक्यूल्स को, ध्यान देना मोस्ट इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं, जब किसी भी हमारे मालिक्यूल्स हमारे बॉडी के, हमारे सेल्स के आउटसाइड ब्रेकडाउन होते हैं तो उनको डाइजेशन कहते हैं, और इनसाइड यदि सेल के इनसाइड यानी अंदर की ओर यदि कभी ब्रेकडाउन होते हैं उनको हम रिस्पायरेशन कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट फंडामेंटल पार्ट्स है, इस पॉइंट्स को आप याद रखिएगा। अभी तक यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ, मजा आएगा, क्योंकि ऐसे दमदार ZOOLOGY के क्लास आपको हमारे प्लेटफॉर्म पे देखने के लिए लगातार मिलता रहेगा। बैक डाउन कर रहा हूं, लगातार लेके आऊंगा वीडियो, मैं जैसे बता रहा हूं। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने साथ पढ़ने वाले सारे स्टूडेंट को वीडियो शेयर करो, ताकि जितने सब्सक्राइबर और जितने हमारे वीडियो के व्यू जाते हैं, थोड़ा सा इंटरनल नहीं इंटरनल मोटिवेशन मिलता है कि हम बच्चों के लिए काम करें, बच्चे इतने प्यार दे रहे हैं, तो आपके प्यार के हम सदा रेडी रहेंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि हम किस यूनिवर्सिटी से आप बिलोंग करते हो और आपका प्यारा सा नाम क्या है, जरूर बताना, अच्छा लगता है आपसे और कनेक्ट करने के साथ साथ। अब देखो क्या कह रहा है, आउटसाइड होगा तो हम इसको डाइजेशन बोलेंगे, इनसाइड होगा तो रिस्पायरेशन बोलेंगे। लगातार याद रखना, यदि हम लोग इसी में ध्यान देते हैं, कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक रिएक्शंस आगे बढ़ाऊंगा, ध्यान देना। कहता है कि दो अमीनो एसिड, यानी जो अमीनो एसिड होते हैं वो सिंपल शुगर होते हैं, और जो हमारे फैटी एसिड्स होते हैं ये इंटर कर जाते हैं हमारे सेल के अंदर। कहाँ पे? सेल के अंदर। जब सेल के अंदर जाते हैं तो इनका होता है ऑक्सीडेशन। क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। हम उसके क्या कहते हैं? ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। जब ये छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स हमारे सेल के अंदर घुस जाएंगे, घुसने के बाद क्या होगा, उनका यहाँ पे कहीं ना कहीं क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। ऑक्सीजन के प्रेजेंटेशंस में वहां पे केमिकली रिएक्शंस होता है या फिर एंजाइमिक रिएक्शंस होगा। ये एंजाइमिक रिएक्शंस को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लाइकोलिसिस नाम देते हैं। और ये साइटोसोल के अंतर्गत होता है। ग्लाइकोलिसिस कहाँ होगा? साइटोसोल के अंदर होता है, यानी जो हमारे सेल के साइटोप्लाज्म होते हैं, साइटोप्लाज्म के अंदर ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया स्टार्ट होगी। उसके बाद एंड द सिट्रिक एसिड, यानी सिट्रिक एसिड साइकिल होगा जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कंप्लीट होता है। क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत कंप्लीट होता है। और ये जनरेट कर देते हैं क्या? एटीपी जनरेट करते हैं, यानी एडीपी या एपीआई जनरेट करते हैं लगातार। तो ध्यान देना, हमारे पास आठ एटीपी के यानी टेन प्योरिटी के साथ एट और टोटल टेन एटीपी और रिक्वायर होती है। कहाँ पे? यहाँ पे बन जाते हैं, यानी टेन एटीपी यहाँ पे हमको मिल जाएंगे ग्लाइकोलिसिस में। और हमारे जो सिट्रिक एसिड होता है उसमें कुल थर्टी एटीपी हमारे मिल जाते हैं। किसमें? एटीपी हमारे किसमें? सिट्रिक एसिड टीसीए साइकिल में। तो आप ये बात पिछले कक्षाओं में पढ़ चुके थे, लेकिन एमएससी की क्लास है तो हम लोग आगे डिटेल करेंगे बड़ा आसान तरीके से। तो चलते हैं, देखते हैं कि क्या होता है ग्लाइकोलिसिस पैथवे। क्या होता है, क्या होते हैं ग्लाइकोलिसिस पैथवे, हम लोग इसको देखेंगे। और इसे हम लोग एक प्यारा सा नाम देते हैं, इसको बोलते हैं एमेंडन। क्या बोलते हैं? एमेंडन और मेयरहोफ। क्या? एमेंडन मेयरहॉफ पैथवे। ध्यान देना, ये एक साइंटिस्ट का नाम है जिसको ग्लाइकोलिसिस बनाने में काफी इंपॉर्टेंट रोल अदा किए थे। तो इन दोनों का नाम आप अपने दिल और दिमाग में रखे रहना, एमेंडन और जो मेयरहॉफ पैथवे है, इन पैथवे को आज के क्लास में हम लोग देखेंगे। कुछ हमारे छोटे-छोटे स्टेप्स होंगे, इस स्टेप में हम लोग सही तरीके से हर एक फंडामेंटल पार्ट्स को करने वाले हैं ताकि हम लोग सही तरीके से क्लियर कर सके क्या है क्या नहीं है। सबसे पहले क्या बात करते हैं, कहता है और in the glycolysis pathway glucose in converted to pyruvic acid, यानी पायरुवेट में हम कन्वर्ट कर देते हैं किसको, ग्लूकोज को। यानी हमारे पास क्या होगा, C six H twelve O six होगा, और इसमें हम कन्वर्ट कर देंगे किसमें, इसको कन्वर्ट कर देंगे सी थ्री एच फोर और ओ थ्री में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। क्या करिएगा, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। ये थोड़ा सा और इसको ऐसे बनते हैं और टू और C three H four O three, ठीक, ये है पायरुविक एसिड। तो हम लोग ग्लूकोज को क्या करेंगे, पायरुविक एसिड में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक। ये कैसा होगा, एरोबिक कंडीशंस में होगा, यानी यहाँ पे किसी भी ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्या यहाँ पे किसी O2 की जरूरत हमको नहीं पड़ने वाली है। तो ध्यान देना, पहले प्रोसेस में हमने क्या देखा, पहले प्रोसेस में देखा कि इस ग्लाइकोलिसिस के प्रोसेस में जो ग्लूकोज होगा उसको कन्वर्ट किया जाएगा पायरुवेट में, और ये एरोबिक कंडीशंस में होगा। कैसा होगा, एरोबिक कंडीशन में होगा। और यहाँ पे जो लैक्टिक होगा, यानी एनारोबिक कंडीशंस में हमको लैक्टिक एसिड यदि बनता है तो वो एनारोबिक कंडीशंस होता है, वो मेरे बॉडी में नहीं होगा, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे प्रोडक्शन होते हैं स्मॉल क्वांटिटी ऑफ एनर्जी, यानी कहीं ना कहीं छोटे से एनर्जी, कैसे छोटे से एनर्जी में हमको कहीं ना कहीं प्रोडक्शन हमको देखने को मिलता है, काफी मिनिमम तरीके से एनर्जी बनता है। उस मिनिमम एनर्जी का नाम है एट एटीपी। कितनी एटीपी, एट एटीपी की एनर्जी यहां से बन जाएगी। कब, जब हमारे पास हमारा का पूरा ग्लूकोज कभी भी पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा तो हमारे पास एट एटीपी एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। वही बात कर रहा है दूसरा प्रोसेस, कहता है glycolysis in the, uh, central pathway of glucose catabolism, uh, in which glucose six carbon, क्या सिक्स कार्बन कंपाउंड्स। तो हमको पता है भैया कि जो ग्लूकोज होता है वो सिक्स कार्बन कंपाउंड्स होता है, इसमें कोई बताने वाली बात नहीं है। कहता है is converted to pyruvic acid three carbon compounds. हमने बताया ना कि देखो यहाँ पे ये दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है क्या, यहाँ पे सी और सिक्स दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या दिख रहा है, सी थ्री दिख रहा है। तो ये जो पायरुवेट होता है, पायरुवेट होता है, ये थ्री कार्बन कंपाउंड्स होता ही है, जबकि जो ग्लूकोज होता है वो सिक्स कार्बन कंपाउंड्स होता है। और through a sequence of ten step, यानी ये पूरा जो और ग्लाइकोलिसिस से हमारे पायरुविक एसिड बनने वाले हैं, ये पूरे टेन, अ, टेन स्टेप लगातार दस स्टेप चलेगा। उन दसों स्टेप के बाद हमारा कंप्लीट होता है बंडल, जिसको नाम देते हैं हम लोग पायरुवेट एसिड, यानी पायरुवेट या पायरुविक एसिड। अब अगला बात कर रहा है नंबर थ्री, कह रहा है कि glycolysis take place in both aerobic and anaerobic organism and is the first step toward in metabolism of glucose. यानी यहाँ पे मेटाबॉलिज्म ऑफ ग्लूकोज की बातें कर रही है, वो दोनों चीज ध्यान रखना कि ग्लूकोज की दोनों का यानी कैटाबॉलिज्म हो, सॉरी मेटाबॉलिज्म ग्लूकोज का यदि बात कर रहा है, और यदि वो एरोबिक होगा तो भी फर्स्ट स्टेप होगा और एनारोबिक होगा तो भी फर्स्ट स्टेप होगा, बस अलग-अलग ऑर्गेनिज्म की बात कर रहा है, अलग-अलग जीवों की बात कर रहा है जहां पे ये एक्टिविटी देखने के लिए मिलती है। वहीं बात करेंगे नंबर फोर की। नंबर फोर हमारे पास क्या कहता है, नंबर फोर कह रहा है कि the glycolysis sequence of reaction differs from one species to the other in the mechanism of its regulations and the subsequent metabolic fate जो होता है फैटेड की बात कर रहा है, fate of the pyruvate format, एक it is the end of the process. यानी इनकी सबसे सिंपल तरीके से बात क्या कर रहा है कह रहा है इस प्रोसेस में हमको क्या मिल जाएगा, इस प्रोसेस में मिलेगा कि पूरी जब पूरी, अ, मेटाबॉलिक एक्टिविटी प्रोसेस हो जाती है तो इसमें हमको पूरा एक नियंत्रण तंत्र मिलता है और इस प्रक्रिया के अंत में हमको पायरुवेट मिल जाएगा। और ये पूरा प्रोसेस अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग होगा। मतलब मैं होमो सैपियंस सैपियंस हूं तो मेरे में अलग होगा, मेढक यदि राना टिग्रिना है तो उनमें अलग होगा, ठीक, हमारे ही कोई अलग स्पीसीज जैसे गाय है तो उनमें अलग होगा, कुत्ते में अलग होगा, यानी अलग-अलग ह्यूमन में अलग-अलग स्पीसीज, अलग-अलग ह्यूमन नहीं, अलग-अलग स्पीसीज जो होती है अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग तरीके से ये प्रोसेस हो सकता है, क्योंकि उसके बॉडी में डिपेंड करता है कि किस टाइप का एंजाइम है। क्या उसके एक किस पे डिपेंड करेगा, ये डिपेंड करेगा उसके एंजाइमिक कंडीशंस पे कि उसके बॉडी में जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस हो रहे हैं वो कितने स्टेप में करा रहे हैं, कौन-कौन एंजाइम किस किस स्टेज में है। अभी हम पूरा टेनो, अ, टेन जो हमारे, अ, कह सकते हो टोटल, अ, एंजाइमिक कंडीशंस हैं उनको हम लोग वेरीफाई करेंगे अभी बोर्ड पे, ठीक। लेकिन अभी बता दूं आपको कि सबसे सिंपल तरीके से यहाँ पे कि क्या कहना चाह रहा है, कहना चाह रहा है कि जो ग्लाइकोलिसिस सीक्वेंस होते हैं वो अलग-अलग वन स्पीसीज, यानी हम ह्यूमन हैं, आप दो देख रहे हो वो भी ह्यूमन है, ठीक, दोनों ह्यूमन है तो हमारे में एक तरह का होगा, लेकिन अदर स्पीसीज आता है तो उनमें लास्ट जो प्रोडक्ट होगा, ग्लाइकोलिसिस का जो लास्ट प्रोडक्ट होता है वो पायरुवेट ही होगा, लेकिन उनके प्रोसेस में बदलाव हो सकता है, उनके प्रोसेस अलग-अलग हो सकते हैं, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। अगला कह रहा है कि in aerobic organism glyco glycolysis is the यहाँ पे प्रीलूड टू द यहाँ पे citric acid cycles in the electron transport chain which together release most of energy conducted, यहाँ पे कंसिस्टेंट इन ग्लूकोज की बात कर रहा है, यानी सिंपल सिंपल तरीके से बात कर रहा है कि जो एरोबिक जीव होते हैं ग्लाइकोलिसिस, सिट्रिक एसिड साइकिल और इलेक्ट्रॉन परिवहन जो श्रृंखला होती है उनमें वो प्रस्तावित होता है, यानी पूरी तरीके से, यानी एरोबिक, अ, जो मेरे अंदर की बात कर रहा है इनके अंदर पूरे तरीके से अलग-अलग स्टेप होते हैं। तीन स्टेप को मिलाने के बाद हम लोग एनर्जी प्रोड्यूसन, एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं। उसमें पहला स्टेप हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास ग्लाइकोलिसिस होगा, उसके बाद हमारा और टीसीए साइकिल होगा, उसके बाद हमारा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्टिंग चेन होगा। इन चेन के बाद हम लोग रिलीज करते हैं एनर्जी कंडीशंस को, किसके, ग्लूकोज के टोटली डिकम्पोजिशन कहाँ होता है, ये तीनों स्टेप। पहला हम लोग क्या करते हैं ग्लाइकोलिसिस, दूसरा हम लोग यहाँ पे सिट्रिक एसिड साइकिल, और तीसरा हम लोग क्या रिफर करेंगे यहाँ से इलेक्ट्रॉन, इस इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। जब ये तीनों कंप्लीट हो जाएगा तो हमारे बॉडी में एनर्जी कहीं ना कहीं प्रोडक्शन होने लगता है। और हम लोग बात करें लास्ट में, यहाँ पे देखा जाए अगला, अगला पॉइंट्स कह रहा है कि it is the also refer to Embden और Meyerhof Pearson of EMP pathway. क्या कहते हैं इसको, ईएमपी पैथवे, ठीक, in horror honour of the pioneer worker in the field. यानी इनके कहने का मतलब क्या है कि जो ईएमपी पैथवे है आज के क्षेत्र में देखा जाए तो श्रमिकों के सम्मान में, यानी आज हम लोग कहीं ना कहीं इसे एम्बेडन मेयरहॉफ पाई, पाइनोस कहते हैं। पाइनोस या ईएमपी मार्ग के रूप में भी जाना जाता है। तो सबसे पहले बात कि आप इसको इसी नाम से जाना, ईएमपी। ईएमपी किसके नाम से, यहाँ पे एबेंडन की बात कर रहा है, दूसरा मेयर हॉप की बात कर रहा है और तीसरा यहाँ पे पॉर्नोस की बात कर रहा है। इन्हीं तीनों के नाम से ही हम लोग यहाँ पे ईएमपी पैथवे के नाम से इसको जानते हैं। आगे बात करेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट, इंपॉर्टेंट यहाँ पे बहुत कर रहा है कि इंपॉर्टेंस क्या है और ग्लाइकोलिसिस पैथवे के, इसके बारे में हमको बातचीत करना पड़ेगा। तो सबसे पहले जब हम पैथवे की बात करते हैं और उसके इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो लगे हाथ हमको छोटे छोटे पांच स्टेप दिए जाते हैं। ये मेरे बुक का पूरा स्टेप है, बड़ा मेहनत लगा है इनको बनाने के लिए। तो देखते हैं क्या कहता है। कहता है कि it is the only pathway take place in the cell, यानी ये सेल के अंदर होने वाला एक पैथवे है, ठीक, हमारे बॉडी के अंदर। Glycolysis only source of energy और यहाँ पे एरिथ्रोसाइट्स, यानी सबसे सिंपल तरीके से कह रहा है कि हम लोग क्या करते हैं, एक ऐसा एक सिंपल तरीके से एक मार्ग है, एक रूट है, ठीक, एक पैथवे है, ठीक, जिसकी सहायता से हम लोग सभी प्रकार के कोशिकाओं में होता रहता है। बस एक कोशिकाओं में हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि एरिथ्रोसाइट्स में ग्ला, ग्लाइकोलिसिस ऊर्जा का एकमात्र स्रोत है। यानी हम लोग देखा जाए तो कहीं ना कहीं यदि ये ना हो तो हमको हमारे जो बॉडी है किसकी, एरिथ्रोसाइट्स की, ठीक, यानी हमारे जो आरबीसी सेल्स होते हैं उनमें यदि ग्लाइकोलिसिस ना हो तो कुछ होने वाला नहीं है, ठीक, ये चीज ध्यान दीजिएगा। और बाकी तो उसमें कुछ है ही नहीं है तो कहाँ से और प्रोसेस होगा, तो याद रखिएगा जो एरिथ्रोसाइट्स होते हैं वहाँ पे टोटली ओनली वन वन हमारे पास ग्लाइकोलिसिस ही प्रक्रिया होती है जिसमें हम लोग कहीं ना कहीं एनर्जी प्रोडक्शन करते रहते हैं। आगे बात करें नंबर टू की। नंबर टू कह रहा है कि, और यहाँ पे देखा जाए तो नंबर टू कह रहा है कि यहाँ पे हम देखें तो कह रहा है कि हम लोग जब व्यायाम करते हैं, जोरदार व्यायाम करते हैं, हैवी कह सकते हो कि जब वर्किंग हमारे पास ज़्यादा हो जाती है तो उस समय जब हमारी मांसपेशियों के जो टिश्यूज होते हैं, मतलब जो हमारे मसल्स होते हैं, जो उनके टिश्यूज होते हैं, उसमें जब ऑक्सीजन की लगातार कमी होने लगती है, क्या ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, तो वो यहाँ पे जो एरोबिक ग्लाइकोलिसिस होती है वो हमारे मसल्स के लिए सबसे बड़ी एनर्जी की और सोर्सेस के रूप में जानी जाती है। तो सबसे सिंपल तरीके से यहाँ पे वही कह रहा है कि हमारे जो मसल्स टिश्यूज होते हैं उनको जब इनफ एनर्जी नहीं मिल पाता, पर्याप्त एनर्जी नहीं मिल पाता, तो वो एरोबिक ग्लाइकोलिसिस का एक सहारा लेते हैं और वहां पे मेजर सोर्सेस के रूप में हमारे एनर्जी को, मसल्स को एनर्जी प्रोड्यूस करते रहते हैं, यानी देते रहते हैं प्रोडक्शन करके, ठीक। आगे करा कि the glyco glycolytic pathway many of the considered uh, the prelims preliminary uh, step before complete oxidation, यानी हम लोग यहाँ पे सिंपल तरीके से कहते हैं कि ग्लाइकोलिसिस का मार्ग में जो uh, मार्ग को पूर्ण ऑक्सीडेशन से पहले ही चरण माना जा सकता है। यानी हम लोग ग्लाइकोलिसिस किसी भी ग्लूकोज मालिक्यूल्स का या प्रोटीन मालिक्यूल्स का या किसी मालिक्यूल्स का यदि उसको डिकम्पोज कर रहे हैं, ऑक्सीडे-, ऑक्सीडेशन करा रहे हैं उसका, तो उसके जो प्रारंभिक चरण होते हैं, ठीक, फर्स्ट स्टेप या प्रिलिमिनरी स्टेप प्रारंभिक चरण की बात कर ले, प्रारंभिक चरण होते हैं उनको हम लोग ग्लाइकोलिसिस बड़ा आराम से कह सकते हैं या हम लोग कहते भी हैं। अगला कह रहा है यहाँ पे कि जो ग्लाइकोलिसिस पैथवे होता है वो प्रोवाइड्स करता है ढेर सारा कार्बन और skeleton for the synthesis of mono essential amino acid is a well यहाँ पे ग्लिसरॉल पार्ट ऑफ फैट। सबसे सिंपल तरीके से कह रहा है कि जो ग्लाइकोलाइटिक मार्ग होता है और वहाँ पे ढेर सारे जो गैर आवश्यक, यानी जो गैर आवश्यक मतलब जो आवश्यक नहीं है, वहाँ पे जो अमीनो एसिड्स होते हैं उनके संश्लेषण के साथ साथ ये वसा और जो ग्लिसरॉल होता है उनको भी ये कार्बन श्रृंखला प्रदान करते हैं ताकि वो सही तरीके से सिंथेसिस कर सके, उनका जमाव कर सके। लास्ट पॉइंट्स कह रहा है कि अगला पॉइंट्स कह रहा है कि most of the reactions in the reversible. Reversible का मतलब क्या होता है कि जो इनके अधिकांश अभिक्रियाएं होती हैं वो उत्क्रमणीय होते हैं। उत्क्रमणीय मतलब फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड रिएक्शंस दोनों कंप्लीट करते हैं लगातार। आप ध्यान दीजिएगा, यदि ऐसे रिएक्शंस, ये दोनों ऐसे रिएक्शन दिखा रहे हैं तो ये हमारा क्या है, फॉरवर्ड रिएक्शंस है, ठीक, और ये हमारा बैकवर्ड रिएक्शंस है। कैसा है, बैकवर्ड रिएक्शन बता रहा है। तो दोनों चीज ध्यान दीजिएगा, forward reaction and backward reactions लगातार। यदि ए हम लोग ए बी बना सकते हैं, ठीक, और यहाँ पे ए प्लस बी बनता है। यदि फॉरवर्ड रिएक्शन हो रहा है तो ए बी डिकम्पोज होके ए और बी बना रहा है, यदि और यहाँ पे बैकवर्ड रिएक्शन हो रहा है तो ए बी आपस में जुड़ के ए और बी आपस में जुड़ के ए बी का फॉर्मेशन कर रहे हैं। ये चीज आप लगातार ध्यान दीजिएगा। तो हमने कुछ इंपॉर्टेंट की बात कर लिया, अब बात करते हैं हम लोग कुछ सीक्वेंस के। तो ग्लाइकोलिसिस इक्वेशंस कैसे होता है इनके बारे में बात करेंगे। तो हम लोग समरी पार्ट्स को देखते हैं पूरे ग्लाइकोलिसिस के पा-, पार्ट्स को, और यहाँ पे हम रिटन फार्मूला की बात करेंगे और फार्मूला को देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हमारे पास C six H twelve O six और यहाँ पे टू ए डी पी यूज होता है। टोटल इसको मिला देंगे तो ये हो जाएगा ए टी पी, ठीक। टू ए टी पी यहाँ यूज होता है, यहाँ पे two N A D, N A D लगता है, या इसको बोलते हैं निकोटी, निकोटिनामाइड एडेनिन डाइफॉस्फेट, यहाँ पे ये यूज होगा। और यहाँ पे हमारे पास ऑक्सीजन की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, ये हमारा ग्लाइकोलिसिस बन जाएगा। वाटर मॉलिक्यूल्स बनते हैं, दो एटीपी बनते हैं, एंड यहाँ पे एन ए डी, क्या एन ए डी, एच बन जाते हैं। जो एन ए डी एच है इनको बोलते हैं निकोटिनामाइड एडेनिन डाई हाइड्रेट या हाइड्रोजन के नाम से जानते हैं। और हमारा टू हाइड्रो जो हाइड्रोजन आयंस है वो बाहर निकल जाते हैं, जो अगले प्रोसेस में लगातार काम करते रहते हैं। तो यहाँ पे काफी मिनिमम क्या काफी सॉरी काफी मिनिमम एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, वो लगातार हमको मिनिमम एनर्जी यहाँ से मिलती भी रहती है। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग यहाँ पे हम देखे जाए तो क्या कहता है, कहता है ये वर्ड है, कुछ करना है नहीं, वहीं ग्लूकोज एडेनोसिन डाइफॉस्फेट फास्फेट आपस में जुड़ जाएगा और निकोटिनामाइड एडेनिन डाई न्यूक्लियोटाइड होती है जो वो ऐड होगी, ये तीनों लोग मिल जाएंगे। मतलब देखो कौन कौन मिल रहा है, ये एक पहला ये ग्लूकोज मिलेगा, दूसरा हमको मिल जाएगा एडेनोसिन डाइफॉस्फेट, तीसरा हमको फास्फेट ऑर्गेनिक फास्फेट, इसको हम लोग ऑर्गेनिक देखो पीआई बोलता है ना, इसको organic inorganic sorry inorganic phosphate बोलते हैं। निकोटिनामाइड एडेनिन डाइफॉस्फेट ये चौथा मॉलिक्यूल्स है। ये चार लोग आपस में रिएक्शन करते हैं तो क्या बनाते हैं, पहला हमारे पास पायरुवेट बना देते हैं, दूसरा हमारे पास वाटर बना देंगे, तीसरा हमारे पास एडेनिन डाई ट्राइफॉस्फेट बना देंगे, तीसरा मॉलिक्यूल्स बन जाएगा, चौथा मॉलिक्यूल्स यहाँ पे निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड बन जाएंगे, तीसरा चौथा मॉलिक्यूल्स बन जाएगा और पांचवा मॉलिक्यूल्स यहाँ पे हाइड्रोजन आयंस के रूप में बाहर निकल जाएंगे। क्या निकल जाएंगे? हाइड्रोजन आयंस के रूप में बाहर निकल जाएंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये आप लगातार इस पूरे इक्वेशंस को रखे रहिएगा। ये पूरा ग्लाइकोलिसिस का जो इक्वेशंस हैं ये बेहतर इक्वेशंस हैं और आपको सही तरीके से इनको जानना भी चाहिए ताकि आप आगे चल के धमाल कर सके। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हो, Zoology पढ़ने आए हो तो मजेदार तो होना चाहिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास क्या है, अगला पॉइंट्स कह रहा है यहाँ से कि ग्लाइकोलिसिस के जो एंजाइम्स होते हैं वो कैसे होते हैं उनके बारे में हमको देखना पड़ता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ग्लाइकोलिसिस के ये हमारे 10 एंजाइम हैं, अलग-अलग 10 रिएक्शंस होते हैं, वो हमारे अलग-अलग एंजाइम्स होते हैं। कहता है कि अधिकांश प्रकार की जो कोशिकाएं होती हैं उनमें जो ग्लाइकोलिसिस प्रक्रियाएं होती हैं वो उत्प्रेरक के रूप में यानी कैटालिसिस के रूप में हमारे ढेर सारे एंजाइम लगातार पार्टिसिपेट करते हैं और उसी एंजाइम्स को हम लगातार अपने बॉडी के अंदर, अपने सेल के अंदर देखते रहते हैं। यहाँ पे कहता है कि एंजाइम कहाँ पाए जाएंगे, ये एंजाइम हमारे बॉडी के जो साइटोसोल होती है यानी साइटोप्लाज्म होती है वहां पे देखने के लिए मिल जाते हैं। और इसके पार्ट्स देखें तो माइटोकॉन्ड्रिया के कुछ भाग में भी, माइटोकॉन्ड्रिया के कुछ पार्ट्स में भी ये एंजाइम आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और कहता है क्या यहाँ पे ग्लाइकोलिसिस में शामिल सभी एंजाइम एक समान विशेषता होती है, यानी सारे के सारे जो एंजाइम्स होंगे 10 एंजाइम यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ये दसों के दसों एंजाइम जो होते हैं उनमें एक बिहेवियर देखा जाता है, एक विशेष कंडीशन देखा जाता है। और बोलता है कि उनमें से लगभग सभी एंजाइम Mg2+ की आवश्यकता होती है, यानी जितने भी ये एंजाइम्स दिख रहा है इस एंजाइम के लिए हमको Mg2+ यानी मैग्नीशियम 2+ के आयन की जरूरत पड़ती है। ये कभी-कभी लगातार क्वेश्चन एमसीक्यू के बारे में पूछता रहता है आपके लिए। कहता है कि बताइए भैया ऐसा कौन सा आयन है, ऐसा कौन सा इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स है जिसके लिए या जिस जो हमारे ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस में काम करता है, तो आपको इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स या इनऑर्गेनिक आयंस के रूप में हमारे पास यही आ जाएगा। तो इसको याद रखिएगा, ये एमसीक्यू के लिए सबसे बेस्ट क्वेश्चन बनता है कि Mg2+ ion लगातार वर्किंग करता है, लगातार काम करता रहता है, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। ठीक, आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि और ये Mg2+ ion उन सारे और जितने भी उत्प्रेरक हैं या जितने भी कैटालिसिस हैं उन कैटालिसिस को यानी एंजाइमिक कैटालिसिस हैं, इन एंजाइमिक कैटालिसिस में और कहीं ना कहीं पाया जाता है और उन्होंने सही तरीके से आगे एंजाइमिक रिएक्शन कराने के लिए पार्टिसिपेट करता है और उनको कहीं ना कहीं एक्टिवेटेड करने का भी काम करता है। आगे कहता है कि ग्लाइकोलिसिस के दौरान कुछ हमारे चयनित मुख्य हमारे स्टेप बाय स्टेप रिएक्शंस हैं, उनको हम लोग देखें कि क्या कहता है। पहला हम लोग यहाँ बात करेंगे, हमारे पास कुल 10 स्टेप में होने वाले यानी 10 स्टेप में होने वाले 10 तरह के हमारे एंजाइम्स हैं। पहला एंजाइम यहाँ पे क्या कह रहा है, पहला है क्या बोल रहा है, हेक्सा हेक्सा काइनेज एंजाइम की बात कर रहा है। ये फर्स्ट स्टेप होता है जब ग्लूकोज को हम लोग हमारे साइटोसोल में अंदर तोड़ने के लिए भेजते हैं। दूसरा एंजाइम हमारे पास फास्फो लु क्या बोलता है, फास्फो ग्लूको, क्या फास्फो ग्लूको आइसोमेरेज की बात कर रहा है। दूसरा फास्फे फैक्टोकाइनेस की बात करेगा, तीसरा एल्डोलेस की बात करेगा, चौथा हमारे पास फास्फो ट्राइोस, क्या फास्फो ट्राइोस आइसोमेरेज की बात कर रहा है। उसके बाद पांच छठा देखें तो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट और डिहाइड्रो जिनेस की बात, जिनेज की बात कर रहा है। और सातवें की बात करेंगे तो यहाँ पे फास्फोग्लाइक क्या बोलता है, फास्फोग्लाइसिरेट और काइनेज की बात कर रहा है। और आठवें एंजाइम की बात करेंगे फास्फोग्लाइसिरेट म्यूटेज की बात करेगा। और नौवें एंजाइम की बात करेंगे तो यहाँ पे एनालेज की बात करेगा। और दसवें एंजाइम में हमारे पास पायरुवेट काइनेज की बात कर रहा है। तो ये दस एंजाइम लगातार हमारे पूरे कह सकते हो कि ग्लाइकोलिसिस साइकिल्स में लगातार काम करते रहते हैं और वो सही तरीके से वर्क करते हैं हमारे पूरे प्रोसेस को कराने के अंतर्गत। तो सारे स्टूडेंट से नम्र निवेदन है, हाथ जोड़ के दंडवत प्रणाम करते हुए, निवेदन करते हुए कह रहा हूं कि ये सही तरीके से नोट कर लेना। और जितने लोगों को मेरा नोट्स मिला है तो उनके लिए बेस्ट है बेस्ट है, नहीं मिला है तो ऐसा नोट्स दोबारा नहीं मिलेगा। एक सीक्वेंसिंग है, आपको यदि मेरा बुक चाहिए तो बताना, इसका बुक भी हम लोग तैयार कर चुके हैं। आपको बीएससी और एमएससी की सारी बुकें ZOOLOGY की हम लोग प्रोवाइड करते हैं अपने पब्लिकेशन से। अब हम लोग देखेंगे क्या ग्लाइको GLYCOLYSIS जो हमारे पास होने वाला है, इस GLYCOLYSIS में जो हमारे दस स्टेप होने वाले हैं, इस दस स्टेप कैसे होंगे, क्या क्या होने वाले हैं, उनके बारे में बात करेंगे। कुछ टोटल पॉइंट्स हैं, उनको देखा जाएगा, फिर हम आगे बात करेंगे। पहला कहता है कि GLYCOLYSIS के दौरान जो छह कार्बन वाला ग्लूकोज होता है, ठीक, उसमें एक मोल, क्या एक मोल में दस एंजाइम की आवश्यकता पड़ती है और ये सारे इन रिवर्सिबल रिएक्शंस होते हैं। क्या होते हैं? रिवर्सिबल रिएक्शंस होते हैं। और लास्ट सिस्टम में देखा जाता है तो थ्री कार्बन का हमारे पास एक मालिकुस मिलते हैं, क्या मालिकुस मिलते हैं, और वो दो मोल होते हैं। यानी ग्लूकोज के एक मोल से हम लोग और पायरुवेट के दो मोल का प्रोडक्शन करते हैं। यानी सबसे सबसे सिंपल तरीके से देखा जाए तो क्या कहता है, कहता है C six H twelve O six जो होगा, ठीक, इनको हम लोग डीकम्पोज करते हैं, ये एक मोल होता है लेकिन यहाँ पे दो मोल बनेगा, C three H four O three बन जाता है। इनको हमको देखने के लिए ये प्रोसेस मिलेगा। इनको यहाँ पे एक मोल है, ये हमारे पास एक मोल है, ये हमारे पास दो मोल है। तो वही कह रहा है पहले स्टेप में कि दस एंजाइमिक कैटालिसिस के बारे में हम बात करते हैं और हमारे पास पूरा फेज होता है और इस फेज में हम लोग क्या देखते हैं, हमारे पास थ्री कार्बन वाला पायरुवेट, क्या यहाँ पे थ्री कार्बन वाला पायरुवेट हमको देखने के लिए मिल जाएगा और हमारे पास पहला हमारे पास वन मोल का ग्लूकोज मिल जाएगा और ये जो थ्री पायरुवेट होगा ये दो मालिकुस मतलब दो मोल का देखने के लिए मिल जाएगा। यही बात कह रहा है और कुछ नहीं। अगला कह रहा है कि चरण, अगले चरण की बात करें, स्टेप टू की बात करें या स्टेज स्टेज टू की बात करें, इसमें क्या होता है, यहाँ पे हम लोग कंपेयर करते हैं, कंपेयर करते हैं प्रारंभिक स्टेज से और यहाँ पे हम लोग रेडॉक्स प्रक्रिया नहीं होती, इसमें किसी भी रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होते, सारे ऑक्सीडेशन प्रक्रियाएं होती हैं और इसमें ऊर्जा जारी नहीं करता, यानी दूसरे स्टेप में कोई भी एनर्जी का कोई भी रिक्वायर कंडीशन देखने के लिए नहीं मिलता है, यानी एनर्जी यहाँ से कोई किसी भी तरीके से रिलीज नहीं होती है। जब एनर्जी रिलीज नहीं होती है तो मतलब ये है कि ये केवल पैथवे है, यहाँ पे अभी प्रोसेस अंडर मतलब पूरा वर्क जो है अंडर प्रोसेस में है, वो लगातार चल रहा है। हम तीसरे चरण की बात करेंगे, तीसरा स्टेज यहाँ पे बात करें, तीसरे स्टेज में क्या कह रहा है, तीसरे स्टेज में कह रहा है कि GLYCOLYSIS की जो प्रक्रिया होती है पहले पांच चरण में शामिल होती है, यानी फर्स्ट टू प्रोसेस में होती है, पांच चरण एक स्टेप में होगी, पांच चरण एक स्टेप में होती है। पहले पांच चरण जो होती है वो फास्टेस्ट रिएक्शंस होते हैं, पिछले के पांच चरण जो होते हैं वो कहीं ना कहीं थोड़े लोएस्ट रिएक्शंस होते हैं जो आराम से होते हैं, ठीक, उनके बारे में आप ध्यान देना। और उसके बाद कह रहा है चौथा की बात कर रहा है, कह रहा है यहाँ पे कि इसी प्रकार चरण जो सेकंड होता है उसमें रेडॉक्स रिएक्शन प्रक्रियाएं होती रहती हैं और जो ऊर्जा होती है वो एटीपी के रूप में संरक्षित होती है। यानी हम लोग हम लोग तीसरे स्टेप में देखा जाए तो यहाँ पे एनर्जी कहीं ना कहीं हमको बनती हुई दिखाई देती है और पायरुविक एसिड के दो स्टेप बन के रेडी हो जाते हैं। यानी हम लोग लास्ट में देखें कि हमको एनर्जी कम मिलेगी, हमको एटीपी कम मिलती है जब हमारे पास जो मालिक्यूल्स हमारे होते हैं कब जो पायरुवेट हमारा बन जाता है तब। जब तक पायरुवेट नहीं बनेगा तब तक कोई एनर्जी हमको देखने के लिए नहीं मिलेगी। वहीं बात करेंगे नंबर फाइव की। नंबर फाइव कह रहा है कि लास्ट के जो फाइव रिएक्शन होते हैं उनको ग्लाइकोलिसिस कंसिस्ट करता है नेक्स्ट फेज के लिए, यानी सेकंड फेज के लिए। यानी अंतिम जो चरण होती है वो निर्माण करती है ग्लाइकोलिसिस के अगले चरण के लिए, यानी टीसीए साइकिल जो हमारा कंप्लीट करता है उन टीसीए साइकिल्स के लिए। अब लोग हम लोग बात करेंगे एक एक स्टेप को और देखेंगे ध्यान से कि क्या कहने वाला है। यहाँ पे पूरा टोटली कंप्लीट रिएक्शन दिखाया गया है, क्या कंप्लीट रिएक्शन दिखाया गया है। जितने मेरे यूट्यूब के बच्चे हैं वो एक बार देख लें, मैंने यहाँ पे सारा एकदम जमा के रख दिया है कि कैसे मालिक्यूल्स होंगे, कैसे टूटेंगे। इनको समझाऊंगा तो दो घंटा लग जाएगा इसको समझाने में ही, सही तरीके से एक्सप्लेन करने में, क्योंकि मालिकुलर है। आप एक बार इसको देख लीजिएगा, जो दिक्कत होगा आप बता दीजिएगा, मैं बता दूंगा आपको अच्छे तरीके से। यहाँ पे देखो हम स्टेप की बात करेंगे कि पहले स्टेप में क्या होने वाला है, इनमें क्या क्या तरीका है, क्या क्या उनके कैरेक्टर्स हैं, उनको ध्यान से देखा जाएगा। पहला कह रहा है कि हम लोग पहले नंबर पे क्या करते हैं, ग्लूकोज का फास्फोराइलेशन करते हैं। क्या? फास्फोराइलेशन। फास्फोराइलेशन बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है। तो ग्लूकोज का यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फास्फोराइलेशन करेंगे। तो आप एक बार इसको पढ़ते रहिएगा, हम लोग आप लोगों के लिए बता दे रहा हूँ क्योंकि Classes काफी लंबे हो जाएंगे, तो आप सारे बच्चे इसको पढ़ लीजिएगा, इसीलिए स्क्रीनशॉट करते जाइएगा, ठीक। यहाँ पे Classes काफी लंबे हो जाएंगे, नहीं तो मैं डिटेल करता आपको लिए, ठीक। तो पहले नंबर पे हम लोग क्या करते हैं, ग्लूकोज का फास्फोरिलेशन करते हैं। अब स्टेप नंबर सेकंड कहेंगे, स्टेप नंबर सेकंड में हम लोग यहाँ पे सबसे सिंपल तरीके से देखेंगे कि जो हमारे पास ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज जो सिक्स फास्फेट होता है उसको आइसो आ, क्या कहते हैं, आइसोमेराई, क्या बोलते हैं, आइसोमेराइजेशन को की बात करता है, आइसोमेराइजेशन करेंगे। और आइसोमेराइजेशन में हम लोग सिंपल तरीके से करते हैं कि यहाँ पे कार्बन एक जो और दो होता है वो स्थानांतरित हो जाता है और यहाँ पे एल्डोज और कीटोज में वो परिवर्तित हो जाएगा, जैसा मैंने केमिकल रिएक्शंस में आपको दिखा रखा था। उसके बाद बात करेंगे तीसरे चरण की। तीसरे चरण में हम लोग क्या करेंगे, तीसरे चरण में हम लोग देखें तो यहाँ पे फास्फोरिलेशन की एक्टिविटी होती है। क्या फास्फोरिलेशन की एक्टिविटी होती है, बोलता है फास्फोरिलेशन ऑफ यहाँ पे फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट, यानी जो हमारा फ्रक्टोज होगा, फ्रक्टोज का मतलब यहाँ पे कीटोज की बात कर रहा है, कीटोज जो ग्रुप होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा। क्या कीटोज ग्रुप की बात कर रहे हैं, यहाँ पे कीटोज ग्रुप कन्वर्टेड होकर स्पेशली वन और सिक्स बाई फास्फेट में परिवर्तित हो जाएगा। और ये पहले चरण के तरह कोई भी एटीपी यानी एटीपी का एक नॉर्मल स्टेज बनाएगा और थोड़ी सी हमारे बॉडी में एनर्जी प्रोड्यूस करती है, जिससे हमारी बॉडी की जो सेल्स होती है वो लगातार हीटेड और महसूस करने लगती है। वहीं बात करेंगे चौथे स्टेप में, यानी पहले चढ़ के लास्ट स्टेप की बात करें, जो भी एनर्जी यहाँ पे मिलती रहती है, जो ये एटीपी बनती है वो एटीपी हीट के फॉर्म में नष्ट हो जाती है, फिर उसको यूज हो जाता है। आगे बात करें क्लीवेज ऑफ फ्रक्टोज 1,6 डाइफॉस्फेट, यानी हम लोग यहाँ पे क्लीवेजिंग करते हैं, यानी और जो हमारे पास फ्रक्टोज होता है 1,6 डाई फ्रक्टोज होता है, उनको हम लोग तोड़ देते हैं, क्लीवेज कर देते हैं। और जब क्लीवेज करते हैं तो यहाँ से किसी टाइप्स के तीन तीन कार्बन के दो हमारे पास पार्ट देखने के लिए मिल जाते हैं। पांचवें स्टेप की बात करेंगे, पांचवा स्टेप हमारे पास कह रहा है कि पांचवें स्टेप में कुछ ज़्यादा होने वाला है नहीं, ठीक। ये सिंपल तरीके से कह रहा है कि आइसोमेराइजेशन करेंगे किसको, यहाँ पे आ, जो जितने भी डिहाइड्रेशन की एक्टिविटी हैं फास्फेट के, हम लोग उनकी बात करते हैं। यानी इस चरण में हम लोग क्या करते हैं, डिहाइड्रो ऑक्सी जो एसीटोन होता है उसको हम लोग फास्फेट एंजाइम की सहायता से, ट्राइफॉस्फेट आइसोमेरेज की सहायता के, या कह सकते हैं उनके उपस्थिति के ऊपर हम लोग ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट के फॉर्म में हम लोग तोड़ देते हैं और ये हमारे पास ग्लाइकोलिसिस का पहला चरण पूरा हो जाता है। यानी हम लोग पांच चरण जैसे ही पूरा करते हैं हमारा ग्लाइकोलिसिस कंप्लीट हो जाता है पहले स्टेप के फॉर्म में। आप ध्यान दीजिएगा, मैंने बताया कि फेज वन और फेज टू ग्लाइकोलिसिस के दो फेज होते हैं। जहां तक पांचवें स्टेप की बात करेंगे, पांचवा स्टेप जब कंप्लीट होता है तो हमारा फेज वन कंप्लीट होता है। पांचवें स्टेप का जो छठा स्टेप होता है वहां पे फेज टू का पहला स्टेप चालू होता है। तो ध्यान दीजिएगा, छठे स्टेप की बात करेगा, छठे स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, छठे स्टेप में हम लोग यहाँ पे ऑक्सीडेटिव क्या कह रहा है, क्या कह रहा है कि जो ग्लिसरल्डिहाइड होता है, ग्लिसरल्डिहाइड का थ्री फास्फेट का, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट का ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन कराते हैं। और ये ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन में हम लोग यहाँ पे जो three phosphate glyceraldehyde three phosphate होता है वो पूरी तरीके से ऑक्सीडे ऑक्सीजन के नॉन प्रेजेंटेशन में, यानी डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे केमिकल कंपाउंड्स हैं उनके फॉर्म में हम देखा जाए तो इस प्रक्रिया में हमको एनएडीपी, जो एनएडी होता है, एनएडी और जो ग्लिसरल्डिहाइड होता है वो थ्री फास्फेट हाइड्रोजन द्वारा कोएंजाइम द्वारा एनएडीपी में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी सिंपल सिंपल तरीके से देखा जाएगा तो हमारे पास क्या बोलेगा, हमारे पास बोलता है कि जो एन ए और डी प्लस होता है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, यहाँ पे किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा N A N A D H में कन्वर्ट हो जाता है। तो यही बोल रहा है कि इस प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, एन ए डी प्लस को हम लोग यहाँ पे रिड्यूस करके कोएंजाइम एन ए डी पी में हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं। हाइड्रोजन प्लस हमारे हाइड्रोजन जो आयन होते हैं वो हमारे पास ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट बनाने में काम आ जाते हैं, ठीक। और इसी ध्यान देना, चूंकि ये ग्लूकोज के वन मोल में होता है तो यहाँ पे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट के दो मोल बनते हैं और इस प्रक्रिया में एन ए डी पी के दो मॉलिक्यूल्स यूज होते हैं, मतलब यूज नहीं आ, बनते हैं। तो ये ध्यान देना, इनके टू मॉलिक्यूल्स हमको यहाँ पे बनते हुए दिखाई देंगे। तो ये एमसीक्यू के लिए बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, आपसे पूछता रहता है कि एनएडीपी के दो मॉलिक्यूल्स किस सिस्टम में बनते हैं, तो हमारे बात करना है स्टेप नंबर सिक्स जो होता है oxidative phosphorylation of glyceraldehyde three phosphate की जो एक्टिविटी होती है उस स्टेप में हमको ये देखते हुए मतलब बनते हुए दिखाई दे देंगे। वहीं बात करेंगे नंबर सेवन की। नंबर सेवन में हम लोग ट्रांसफर करते हैं, क्या करते हैं, ग्लूकोज का वन से स्थानांतरण कर करें, यानी हम लोग क्या करते हैं ट्रांसफर यहाँ करते हैं phosphate from one three di phosphorylate to ADP, यानी जो एनर्जी होती है यहाँ पे एटीपी जनरेट स्टेप होता है। क्या कहते हैं इस स्टेप को हम लोग क्या बोलते हैं, इस स्टेप को बोलते हैं ATP generating step of glucose, यानी सातवें स्टेप में एनर्जी हमारा कहीं ना कहीं बनने बनता हुआ दिखाई देता है। पहले स्टेप में हमको एनर्जी जो बना था वो नष्ट हो जाता है, वो यूज होता है हीट के रूप में, ताकि हम लोग फेज टू करा पाएँ, और फेज टू का जो एटीपी बनता है वो लगातार हमको आगे के लिए ले जाया जा सकता है। आगे बात करें नंबर एट की। नंबर एट कह रहा है हमारे पास यहाँ पे हम लोग आई क्या कह रहा है यहाँ पे, कह रहा है निर्जलीकरण कराएंगे। क्या कराएंगे, निर्जलीकरण कराएंगे, फास्फो डिहाइड्रेशन करके बात करेंगे। डिहाइड्रेशन कराते हैं तो निर्जलीकरण होता है, और निर्जलीकरण तो अगले स्टेप में होगा। इसमें हम लोग क्या करते हैं, थ्री फास्फेट क्या थ्री फास्फो ग्लाइक क्या कहता है ग्लाइसिरेट जो होता है, ग्लाइकिस ग्लाइसिरेट जो थ्री और फास्फोग्लाइसरेट होता है उसका हम लोग आइसोमेराइजेशन करते हैं। आइसोमेराइजेशन में मतलब क्या कहता है कि फास्फेट समूह के जो थ्री और, और थ्री से टू कार्बन वाले शिफ्ट होती है, शिफ्टिंग होती है, और यहाँ पे जो एंजाइम यूज होता है वो एंजाइम केवल और टू थ्री को टू फास्फेट यानी थ्री और ग्लाइको सॉरी थ्री और फास्फोग्लाइसरेट को टू फास्फोग्लाइसरेट में कन्वर्ट करने का बात करता है, केवल कन्वर्टिंग की बात करता है। और ये हमारे पास उसी का एक आइसोमेरिज्म होता है, यानी आ, कह सकते हो रिवर्सिबल रिएक्शंस का आइसोमेरिज्म पार्ट्स होता है, कोई इसमें डिफरेंट होता नहीं है। ठीक, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, आप एक बार पढ़ लेंगे तो क्लियर हो जाएगा। अगर हम लोग डिहाइड्रेशन कराएंगे, डिहाइड्रेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक, जितना भी वाटर बना होगा उसको बाहर निकालेंगे। और कहता है कि निर्जलीकरण यानी टू फास्फोग्लाइसरेट जो होता है वहां पे हम लोग उसको कन्वर्ट करते हैं, तो टू फास्फोग्लाइसरेट को जैसे ही कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पे एनालेज, क्या एनालेज एंजाइम लगता है। ये एनालेज एंजाइम की उपस्थिति में हम लोग कहीं ना कहीं पूरे मॉलिक्यूल्स को डिहाइड्रेट करा देते हैं, और डिहाइड्रेट कराने के बाद ये अपरिवर्तनीय यानी रिवर्ट नॉन रिवर्सिबल रिएक्शंस होता है। एक बार जो बन जाएगा बन जाएगा, इसमें कोई कन्वर्ट होने वाला नहीं है। और इस, इस सिस्टम में देखा जाता है कि जो वाटर के दो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, वाटर के कोई भी मॉलिक्यूल्स एक्स्ट्रा बचते नहीं है। तो ध्यान देना, आपसे पूछा जा सकता है कि वाटर के दो मॉलिक्यूल्स किस सिस्टम में ग्लाइकोलिसिस के नष्ट होते हैं, तो आपको याद होना चाहिए कि जो डिहाइड्रेटेड प्रोसेस है नंबर नाइन, हमको वहां से डिहाइड्रेट होता है वाटर का, और वो पूरा वाटर बाहर की ओर निकल जाता है। नंबर टेन कह रहा है यहाँ पे कि हमारे पास फास्फो और जो आइसो पायरुवेट होता है उससे हम लोग फास्फोर्ट का स्थानांतरण करते हैं। ये आ, कह सकते हो कि आ, पूरे ग्लाइकोजन का सेकेंड फेज का क्या ग्लाइकोलि GLYCOLYSIS का और सेकेंड फेज का एनर्जी जनरेटिंग मटेरियल होता है। और यहाँ पे ग्लाइकोलिसिस में पूरे प्रोसेस में लास्ट स्टेप भी है और लास्ट स्टेप में जो एटीपी बनता है वो स्टोरेज हो जाता है हमारे बॉडी के अंदर, ठीक। और इसे ध्यान देना, ये पूरा फॉर्म हमको देख, देखने के लिए मिल जाएगा हमारे बॉडी के अंदर। लास्ट स्टेप कह रहा है कि भैया रिजल्ट क्या मिला है, रिजल्ट ऑफ ग्लाइकोलिसिस की बात करेंगे तो हमको कुछ रिजल्ट मिला नहीं, हमारे पास तीन छोटे छोटे रिजल्ट हैं। हमको देखा कि ग्लाइकोलिसिस के हम लोग ऑक्सीडेट मतलब ऑक्सी पूरा ऑक्सीडाइज कर देंगे और हमारे पास पायरुवेट मिल जाएगा, जो एनएटीपी होगा वो रिलीज कर देगा क्या, आ, यहाँ पे क्या एनएडीएच की बात करता है। उसके बाद हमको एडीपी जो होगा वो फास्फोरिलेटेड और एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगा, जो एडीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एक इन और इनऑर्गेनिक और फॉस्फेट को कन्वर्ट अपने पास बुलाएगा और जोड़ने के बाद यहाँ पे हमको एटीपी का फॉर्मेशन कर देगा। तीन रिजल्ट मिलते हैं पूरे प्रोसेस में। यदि बात करें यहाँ पे एनर्जी ऑल्डिंग और फॉर्म ग्लाइकोलिसिस, तो यहाँ पे एरोबिक कंडीशंस की बात करेंगे, नंबर ऑफ एटीपी जनरेट होते हैं, ठीक, टोटल एटीटीपी जनरेट होते हैं और ये पूरा एरोबिक कंडीशंस होते हैं। क्या एरोबिक कंडीशंस होते हैं, ठीक, यानी एरोबिक कंडीशंस में हमारे पास टू एटीपी, सॉरी एटीटीपी कन्वर्ट होते हैं, बनते हैं, और जो एनारोबिक कंडीशंस होते हैं, एनारोबिक कंडीशंस में जो एटीपी जनरेट होता है वो टू टू एटीपी जनरेट होता है। तो दो चीज ध्यान रखना, कभी-कभी पूछता है कि ग्लाइकोलिसिस के एनारोबिक सॉरी एरोबिक कंडीशंस में कितने एटीपी बनते हैं, तो आठ एटीपी बनते हैं। वहीं बात करेगा कि एनारोबिक रेस्पिरेशन में कितने एटीपी बनते हैं, तो यहाँ पे आपको केवल दो एटीपी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आपको मैंने इस क्लास में बता रखा था, आप स्क्रीनशॉट करते जाइएगा और मिलते जाइएगा। तो ये रहा, आप अभी तक हमारे वीडियो को देख रहे हैं ताकि आ, आपको कुछ सीख पाएं, मैंने आपको कुछ सिखा पाया। क्लास थोड़ा सा लंबा हो गया बट कोई नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग अभी तक बने हुए हैं हमारे साथ, उसके लिए तहे दिल से, दिल के आनंद गहराइयों से आपका विनम्र और निवेदन करता हूं कि नेक्स्ट टाइम मिलिएगा। तब तक के लिए आप सभी से विदा लेते हैं। जय हिंद।